Electricity series के इस वीडियो में आज हम टॉपिक लेंगे वैद्युत फ्लक्स, जिसको हम बोलते हैं Electric Flux. शुरू करने के पहले थोड़ा सा हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पे आपने वेक्टरों का मल्टीप्लिकेशन पढ़ा है, दो वैरायटी होती है, scalar multiplication, vector multiplication, dot product, cross product. हम यहाँ पे स्केलर मल्टीप्लिकेशन की यहाँ पे बात करें, अगर कोई दो वेक्टर है, वेक्टर ए और वेक्टर बी, अगर हम vector A dot vector B देखें तो that is equal to A B cos theta. ये आपका वेक्टर ए हो गया, ये वेक्टर बी हो गया, इसके बीच का एंगल आपका यहाँ पे थीटा हो गया। तो ऐसी कंडीशन में vector A dot vector B that is equal to A B cos theta, where theta is the angle between both vectors, vector A and vector B. अब ऐसी कंडीशन में बिल्कुल सेम वे हम आते हैं यहाँ पे, कोई वेक्टर है आपका vector E, that is intensity of electric field, और इसमें हमारा कोई तल या पृष्ठ रखा हुआ है। जैसे तल या पृष्ठ के नाम पे, जैसे आप मान लो यहाँ पे ये कोई हमारे पास यहाँ पे कोई तल सरफेस है, पृष्ठ है, भले इसका किनारा आपका सर्कल है यहाँ पे, हमको इससे मतलब नहीं है, हमको इससे मतलब है। इसका वेक्टर ए किस साइड में होगा, तल के अवलंबत और बाहर की ओर। आप जानते हो यहाँ पे इसके लिए अगर वेक्टर ए की बात करेंगे तो वेक्टर ए आपका इधर होगा, ये ऐसे। तो इसी प्रकार से ये कोई तल या पृष्ठ है जो किसी वैद्युत क्षेत्र में रखा हुआ है इस प्रकार से, और ये वेक्टर ए हमारा आपका इस प्रकार से ये हो गया ऐसे ये। तो ऐसी कंडीशन में वेक्टर ई और वेक्टर ए के बीच का एंगल अगर थीटा है, तो ऐसी कंडीशन में इस तल या पृष्ठ में से होकर गुजरने वाला जो वैद्युत फ्लक्स होगा phi E that is equal to vector E dot vector A that is equal to E A cos theta, where theta is the angle between both vector, vector E and vector A. हम इसकी डेफिनेशन पे अगर आए यहाँ पे, तो किस एक समान तीव्रता के वैद्युत क्षेत्र में स्थित किसी भी तल या पृष्ठ में से होकर गुजरने वाला वैद्युत फ्लक्स सदैव उस तल या पृष्ठ के क्षेत्रफल वेक्टर मींस वेक्टर ए तथा प्रयुक्त वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता अर्थात वेक्टर ई के स्केलर गुणनफल के बराबर होता है। ये इसकी डेफिनेशन हो गई। अब आती बात इसका, अच्छा एक बात यहाँ पे और डिस्कस करें। यहाँ पे आप जानते हो वेक्टर ई ये क्या वेक्टर है, ये भी क्या वेक्टर है, और ये स्केलर मल्टीप्लिकेशन जो आपका हो, होगा आपका, इसके बाद जो प्रोडक्ट आएगा वही तो आपका फाई कहलाएगा। तो आप जानते हो निश्चित रूप से, चूंकि आप जानते हो स्केलर मल्टीप्लिकेशन आप कर रहे हो, तो ऐसी कंडीशन में फाई ई, फाई क्या होगा, अदिश राशि होगी, स्केलर क्वांटिटी होगी। अब आती बात इसका मात्रक क्या होगा, यूनिट इसकी, फाई ई का मात्रक, तो आप जानते हो फाई का मात्रक बराबर क्या है, ई का मात्रक और ए का मात्रक। भाई आप जानते हो कॉस थीटा का कोई मात्रक होना नहीं है आपका यहाँ पे, तो ई का मात्रक क्या होगा, न्यूटन बटे कूलाम, ए का मात्रक क्या होगा, मीटर स्क्वायर। तो ऐसी कंडीशन में अगर हम न्यूटन और मीटर, यहाँ मीटर स्क्वायर है, यहाँ से एक मीटर हमने न्यूटन के बगल में लिख दिया न्यूटन मीटर, तो न्यूटन मीटर को आप जूल भी कहते हो। तो अगर आप चाहो तो जूल मीटर अपान कूलाम, इस प्रकार से आपका फाई का मात्रक आपका आ गया जूल मीटर अपान कूलाम, ये फाई का मात्रक हो गया। अब हम चलते हैं यहाँ पे फाई का विमीय सूत्र। अब हम वैद्युत फ्लक्स के विमीय सूत्र पे आते हैं। आप जानते हो फाई ई का विमीय सूत्र, तो phi E that is equal to vector E dot vector A.
that is equal to E A cos theta. Cos theta की कोई विमा होगी नहीं, कोई मात्रक होगा नहीं, तो ऐसी कंडीशन में E, E that is equal to F upon Q zero, और यहाँ पे ए हो गया, साथ में कॉस थीटा हो गया। Now F A cos theta upon Q zero, और Q zero that is equal to I T, तो इस प्रकार से F A cos theta upon I T, क्योंकि कॉस थीटा का कोई विमित सूत्र हो, होना नहीं है, तो नेक्स्ट लाइन में आपका कॉस थीटा आपका हटा दिया गया, ठीक। तो ऐसी कंडीशन में फाई का विमित सूत्र that is equal to F का विमित सूत्र इंटू ए का विमित सूत्र अपान आई का विमित सूत्र और टी का विमित सूत्र, ठीक। कॉस थीटा का कोई विमित सूत्र या कोई डायमेंशनल फार्मूला होना नहीं है। एफ का क्या होता है, एम एल टी की पावर माइनस टू, ए एरिया है, इसका क्या हो जाएगा एल स्क्वायर, आई का ए और टी का यहाँ पे टी, सॉल्व करने पे आपका एम एल क्यूब, टी की पावर माइनस थ्री, ए की पावर माइनस वन, इस प्रकार से आपका फाई का विमित सूत्र आपका निकल आया। अब हम आते हैं फंडामेंटल यूनिट पे, मूल मात्रक जिसे आप कहते हो, तो एम जाते हो एम, एम की जगह पे किलोग्राम, एल की जगह पे मीटर, टी की जगह पे सेकंड और ए की जगह पे एम्पियर, और पावर बिल्कुल सेम। इस प्रकार से आपका फाई का विमित सूत्र आपका निकल आया, ठीक, ओके, दैट्स ऑल।